हेलो साथियों, welcome to Exampur. Exampur में आप सभी का स्वागत है। सभी साथी आ जाएँगे। एक छोटे से सेशन की शुरुआत हो गई है और इस सेशन में हम लोग बात करेंगे कि इस बार की जो यूपी पीईटी की परीक्षा हुई है, है ना, पीईटी की परीक्षा में उपस्थिति क्या रही, क्योंकि इस बार कुछ अलग तरह से कई सारी चीज़ें देखने को मिली। चाहे वो आपके इस बार पहले दिन, पिछली बार की अपेक्षा दो दिन में परीक्षा होना हो, पहले दो शिफ्ट में पेपर हुआ था, इस बार चार शिफ्ट में पेपर हुआ था। जो अभ्यर्थी थे उनकी संख्या लगभग डबल थी, क्योंकि पहले 20 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था, इस बार 37 लाख बच्चों ने फॉर्म भरा था। लेकिन क्या उपस्थिति रही, कितनी अनुपस्थिति रही, पिछली बार कितनी थी, हम कंपैरिजन करेंगे, है ना, कि पिछली बार उपस्थिति कितनी थी और इस बार उपस्थिति कितनी है। इस बार पिछली बार से कितने बच्चों ने ज्यादा फॉर्म पेपर दिया। हम फॉर्म भरने की बात नहीं कर रहे, फॉर्म भरने वाले तो लगभग डबल थे, दो गुना थे, जिन्होंने फॉर्म भरा था वो तो लगभग दो गुना थे, है ना। लेकिन उपस्थिति कितनी रही इस बारे में हम लोग बात करेंगे और उसी हिसाब से हम देखेंगे कि क्या फर्क पड़ सकता है, कितना अंतर हो सकता है, क्योंकि इस बार आप जिससे भी सुनो वो कह रहा है कि इस बार कट ऑफ अलग-अलग एग्जाम्स के लिए अलग-अलग हो सकती है, क्योंकि इस बार अभ्यर्थियों की संख्या थोड़ी ज्यादा है, लेकिन कितनी ज्यादा है, क्या लगभग डबल है, इसको देखने का प्रयास हम लोग करते हैं। तो यूपी पीईटी 2022 पर आने से पहले हम लोग समझेंगे पहले पिछली बार कितनी थी ये संख्या। अगर मैं बात करूं पिछली बार कितनी थी तो आप लोग देख पा रहे हैं कि पिछली बार 2021 में जब मैं पीईटी की बात करता हूं तो पिछली बार ये संख्या बड़ा कर देता हूं मैं आपको, पिछली बार बीस लाख तिहत्तर हजार आवेदन किए गए थे। लास्ट ईयर जो आवेदन थे वो बीस लाख तिहत्तर हजार आवेदन थे, है ना, जिसमें से लगभग लगभग है ना, जिसमें से लगभग लगभग जो उपस्थिति रही थी वो 85 प्रतिशत, पचासी प्रतिशत उपस्थिति रही थी। और 17.5 लाख बच्चों ने पिछली बार पेपर दिया था, लगभग साढ़े सत्रह लाख बच्चे थे पिछली बार जिन्होंने पेपर दिया था। अब उनके लिए आपकी सप्लाई इंस्पेक्टर की पद अलग थे, है ना, लगभग छिहत्तर पद थे। आपके लेखपाल के 8000 से ज्यादा पद थे इनके लिए, ऐसे 8000 से ज्यादा पद थे, है ना, 8085। उसी प्रकार से आपकी आठ बानवे सौ पद के आसपास आपके जो स्वास्थ्य विभाग में पद थे उनके लिए थे। तो ऐसे करके सरकार ने यह दावा किया कि पिछली बार की पीईटी के थ्रू हमने लगभग 25,000 बच्चों को जॉब दी है, मतलब जब कंप्लीट हो जाएगी तो लगभग जो आंकड़ा उन्होंने बताया वो पच्चीस हजार का बताया। इस बार भी वो लगभग उतना ही बता रहे हैं, लेकिन अब कितनी कितनी किस विभाग में किस किस में आने वाली है कंफर्म अभी नहीं हुआ है। मैं आपको कह दूं कि इस बार पच्चीस हजार लेखपाल में आने वाली है, ऐसा नहीं है।
है ना, ऐसा नहीं है। और लेखपाल में जो उन्होंने बताया है वो लगभग चार हज़ार के आसपास भर्तियाँ बताई हैं। कब तक आएँगी इस पर तो बाद में बात करेंगे, कट ऑफ क्या रहेगी इस पर भी मैं बात नहीं करूँगा, आप लोग खुद अंदाजा लगाना कितनी कट ऑफ रह सकती है। तो पिछली बार की जो उपस्थिति थी वो साढ़े सत्रह लाख बच्चों ने इस पेपर को दिया था और इस हिसाब से आप कट ऑफ सबकी अलग अलग आप लोगों को पता ही है। लेकिन मैं अब आ रहा हूं इस बार की क्या उपस्थिति रही है, इस बार की अटेंडेंस क्या रही है। इस बार की अटेंडेंस की अगर मैं बात करूं तो पहले दिन की अटेंडेंस छियासठ प्रतिशत थी, हल्की सी स्लाइटली बड़ी बाद की शिफ्टों में, क्योंकि पहले दिन बड़ा दिक्कत रही है। बाद की शिफ्टों में थोड़ी सी बड़ी और बढ़ के टोटल जो आई है इस बार, आप सब जानते हैं कि सैंतीस लाख फॉर्म थे और सैंतीस लाख कितने थे, मैं मोटा मोटा आंकड़ा ही लिखूँगा, है ना, सैंतीस लाख फॉर्म थे, सैंतीस लाख में से पच्चीस हजार, पच्चीस लाख ग्यारह हजार नौ सौ अड़सठ लोगों ने इस परीक्षा को दिया है। ये राज्य सरकार के आंकड़े हैं, मतलब यूपी ट्रिपल एस सी के आंकड़े हैं। कितने ने? पच्चीस लाख ग्यारह हजार नौ सौ अड़सठ लोगों ने इस पेपर को दिया। लगभग ये अटेंडेंस सड़सठ प्रतिशत रही पहले, पिछली बार पचासी प्रतिशत थी, इस बार ये सड़सठ प्रतिशत, मतलब काफी घट गई। लगभग आधे से अधिक बच्चों ने, इस संख्या का अगर आधा देखें तो लगभग आधा, आगे आधे से अधिक नहीं, लगभग आधा, इससे थोड़ा कम बच्चों ने परीक्षा को छोड़ दिया है। लगभग 33 परसेंट बच्चों ने इस परीक्षा को छोड़ दिया। कहने का अर्थ यह है कि बारह लाख छियालीस हजार दो सौ इकतालीस फॉर्म लगभग डबल थे, पिछली बार 20 लाख थे, इस बार सैंतीस पॉइंट पांच के आसपास, लगभग साढ़े सैंतीस, सैंतीस मान लीजिए, लगभग डबल थे, है ना। लेकिन क्या जिन्होंने परीक्षा दी वो डबल है? ऐसा नहीं है, क्योंकि पिछले बार ये संख्या साढ़े सत्रह थी और इस, इस बार ये संख्या 25 लाख है, पच्चीस लाख ग्यारह हजार, लगभग लगभग ये साढ़े सात लाख संख्या बढ़ी है। तो जस्ट डबल तो नहीं है। जो सोच रहे थे कि सैंतीस, पिछले बार साढ़े सत्रह लाख तो इस बार तैतीस चौंतीस लाख बच्चे परीक्षा देंगे, ऐसा नहीं है। इसके पीछे के कई कारण हो सकते हैं। एक मेजर जो कारण है वो ये भी है कि उत्तर प्रदेश में इसी दिन आईबीपीएस की परीक्षा, मतलब संडे को आईबीपीएस का भी परीक्षा थी, अर्थात एक बड़ी संख्या में जो बच्चे, जिनकी संख्या भी लाखों में होती है, जो बच्चे बैंकिंग आदि की तैयारी करते हैं, आईबीपीएस वगैरह की जो तैयारी करते हैं, वो आईबीपीएस अब इनको एक ही परीक्षा दे पाए, या तो ये बैंक दे सकते थे, आईबीपीएस दे सकते, या फिर आपकी यूपीपीईटी दे सकते थे। क्यों? क्योंकि इनके सेंटर्स बहुत दूर दूर थे, किसी को नहीं पता। जैसे कोई अगर मान लो मेरठ का रहने वाला है तो उसका सेंटर कहीं और भेज दिया, या जैसे मान लो कोई आगरा का रहने वाला है तो उसका सेंटर नोएडा डाल दिया, तो ये 200-250 किलोमीटर की दूरी है। अब आईबीपीएस का सेंटर भी कहीं ऐसा तो है नहीं कि नोएडा में ही होगा तो तुम तुरंत जाके पेपर दे दोगे, तो भाई वो भी 100-200 किलोमीटर दूर होगा, तो अब दो तीन घंटे में तो 100-200 किलोमीटर बच्चे जा नहीं सकते। पहला कारण रहा कि आईबीपीएस की परीक्षा भी थी इसी दिन संडे को, शनिवार को नहीं, इस बात को याद रखना। और दूसरा आपका क्या हो जाएगा बेटा, दूसरा आपका यहां पर हो जाएगी दूसरा आपका जो एक अनियंत्रित भीड़, मतलब जिसके लिए कोई इंतजाम नहीं किया सरकार ने, क्या दावे किए इसको बता रहा हूं मैं, ठीक है। दूसरा, भीड़ बहुत ज्यादा थी, आने जाने की कोई सुविधा नहीं, यात्रा इतनी, मतलब यात्रा में बच्चे इतना ज्यादा परेशान हो गए। मैंने देखा कि बच्चों को ना तो कहीं सोने की जगह मिली है ना, बच्चों को कहीं ना कोई धर्मशाला या ना कोई सरकारी व्यवस्था, ना किसी स्कूल में। हालांकि बहुत मुश्किल काम होता है सरकार को, लेकिन सरकार चाहे तो कर सकती है, क्योंकि सरकार के पास तमाम तरह के आर्थिक संसाधन होते हैं, तमाम तरह के मानव संसाधन भी होते हैं, उनके पास अधिकारी कर्मचारी बहुत सारे होते हैं, वो मैनेज कर सकते हैं, बहुत सारी चीज़ों को वो मैनेज कर लेते हैं, जैसे बहुत सारी यात्राओं को मैनेज कर लेते हैं, रैलियों को मैनेज कर लेते हैं, लेकिन वो परीक्षा को भी मैनेज कर सकते थे, क्योंकि एक ही शहर में तो थी नहीं, हर शहर में अलग अलग थी। लगभग अठारह सौ पचपन के आसपास इन्होंने केंद्र बनाए हुए थे, मतलब कई सारे शहरों में अलग अलग थे, तो इंतजाम किए जा सकते थे। तो इन दोनों कारणों की वजह से, क्योंकि बालिकाएं घर से गई नहीं, अब परिवार वाले ऐसे तो नहीं भेज देंगे उनको बसों में धक्का खाने के लिए या ट्रेन में धक्का खाने के लिए, ऐसे कोई नहीं भेज देता अपने बच्चों को, है ना, सब अपने बच्चों को बड़े प्यार से रखते हैं। तो बालिकाएं नहीं जा पाई दूसरे शहरों में, दो दो सौ किलोमीटर दूर, ढाई ढाई सौ किलोमीटर दूर नहीं जा पाए, और कुछ लड़के भी नहीं जा पाए, क्योंकि सबकी सब सबके पास वो नहीं हो पाता कि भाई इतने धक्के खा के मैं चला जाऊं, कुछ बीमार भी होते हैं, वो नहीं जा, जा सकते बेचारे। तो ये दो कारण रहे। और सरकार ने कहा है कि ऐसा नहीं है कि उन्होंने इंतजाम नहीं किए थे। अब उन्होंने ये कहा है कि हमने पूरे राज्य में 600 बसें चलाई थी एक्स्ट्रा। कितनी? 600 बसें बसें चलाई थी एक्स्ट्रा, जो इन बच्चों को ला, ला ले जा सकें। लेकिन कितनी सच्चाई है वो आपको पता होगा, अब मुझे इसमें कहने की जरूरत नहीं है। अब कट ऑफ पर क्या फर्क पड़ेगा इस पर मैं कोई बात अभी नहीं करूंगा, क्योंकि कट ऑफ आना भी बाकी है, उसमें तभी बात की जाए, रिसर्च अभी बाकी है, उसमें तभी बात की जाए, या vivek sir बात करें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कट ऑफ पे मैं कोई बात नहीं करूंगा। हाँ, मैं ये कहूंगा कि आप जैसा सोच रहे थे कि डबल है, इतना सब कुछ नहीं है। साढ़े सत्रह लाख पिछली बार थे, इस बार की जो कट ऑफ है वो पच्चीस, मतलब इस बार की जो अटेंडेंस है वो लगभग सड़सठ प्रतिशत है। पच्चीस लाख बच्चों ने इस बार पेपर दिया है, इस बात को आप याद रखिए। चलिए इस, इस सेशन को हम यहीं तक रखेंगे। अब आप अपना अंदाजा अपने हिसाब से लगा सकते हैं। Thank you, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू.